घर गृहस्थी के काम तो हम सभी को करने ही पड़ते हैं, लेकिन अगर वही काम कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ किए जाएँ तो वही काम जो मेहनत भरे होते हैं, वही आसान हो जाते हैं। साथ ही साथ हमका, हमारा जो समय है और पैसा दोनों ही बच जाते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन टिप्स लेकर। तो मेरी आज की पहली टिप है कंघों को लेकर। हम घर में ना ढेरों कंघे इकट्ठे कर देते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है टाइम पे ना हमें एक भी कंघा नहीं मिलता है। तो उसके लिए मेरे पास एक बहुत छोटी सी टिप है, जिसके लिए आपको कोई ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे घर में ना कपड़े धोने वाले जो ब्रशेज़ होते हैं वो ज़्यादातर करके एक्स्ट्रा हो ही जाते हैं। तो अगर नहीं भी हैं तो भी आप ले लीजिए, दस पंद्रह रुपए का ब्रश आता है और उसमें आप इन सारे कंघों को इंसर्ट कर दीजिए, बहुत ईजिली इंसर्ट हो जाते हैं। और इस तरह से आप अपने ड्रेसिंग टेबल पे या फिर जहाँ पर भी आपके घर में मिरर होता है वहाँ पर उस चीज़ को इसको रख दीजिए। इससे ना सबको आदत हो जाएगी कि आप कंघा यूज़ करेंगे और वापस इसी में लगा देंगे, क्योंकि इधर उधर जब कंघे फिक जाते हैं ना तो हमें ज़रूरत के टाइम पर कभी नहीं मिलते हैं। और ये छोटी सी टिप है लेकिन हमारे बहुत काम की है। कभी कभी तो हमें घंटों हो जाते हैं कंघे ढूंढते ढूंढते और हमारा एक भी कंघा नहीं मिलता है। तब कि हम घर में चार छः आठ कंघे हमेशा ही रखते हैं, लेकिन वही होता है कि जितने फैमिली मेम्बर्स होते हैं उतने ही कंघे होते हैं, क्योंकि कंघे कभी भी एक दूसरे के इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। तो मेरे घर में पाँच छः लोग हैं तो हम सबके अलग अलग ही कंघे हैं। तो इस तरह से मैं हमेशा इनको इस तरह से ऑर्गेनाइज़ करके रख देती हूँ। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी ज़रूर से शेयर करना चाहिए। तो इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप की मेरी है झाड़ू को लेकर। क्या आपने कभी सोचा है जिससे हम अपने घर की पूरे घर की सफाई करते हैं उसे भी हमें कभी साफ़ कर लेना चाहिए? जी हाँ, झाड़ू। झाड़ू हमारी एक ऐसी चीज़ है जिसे हम सफाई के लिए इस्तेमाल करते हैं और हमें लगता है इसका काम तो सफाई करना है, इसको हम क्यों साफ़ करें? नहीं, इसको भी हमें हमेशा टाइम टू टाइम साफ़ करना चाहिए, क्योंकि झाड़ू होती है ना उसमें कई बार इतने सारे बाल वगैरह इकट्ठे हो जाते हैं और इतनी सारी गंदगी इकट्ठी हो जाती है जो कि हमें ना टाइम टू टाइम साफ़ नहीं करते हैं, तो इसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं, जिससे हम सफाई तो करते हैं लेकिन हमारा घर फिर भी साफ़ नहीं नज़र आता। और कीटाणुओं से हमें जो कीटाणु दिखते नहीं है ना वो भी होते हैं। तो इसलिए टाइम टू टाइम हमें अपनी झाड़ू को ना हमेशा साफ़ कर लेना चाहिए। तो पहले मैंने यहाँ पर सूखे ब्रश से ना झाड़ू को अच्छे से साफ़ कर दिया और जितने भी बाल वगैरह थे एक्स्ट्रा वो सारे निकाल दिए हैं। आप अच्छे से इसको खूब अच्छे से ब्रश कर लीजिए। उसके बाद डालिए इस पर थोड़ा सा हार्पिक। हार्पिक जो होता है ना वो क्लीनिंग पर्पज़ से बहुत ही अच्छा होता है, ये बात सबको पता है। लेकिन सिर्फ हार्पिक से काम नहीं चलेगा और क्योंकि हार्पिक बहुत ज़्यादा थिक होता है तो वो पूरे बालों पर इस तरह से नहीं होगा। जितने भी ये झाड़ू के बाल होते हैं ना उन सब पे हमें करना है। तो आप क्या करेंगे, हार्पिक डालने के बाद ना इस पर थोड़ा सा पानी छिड़क लीजिए, हल्का सा पानी छिड़कना है, ज़्यादा पानी छिड़कने की ज़रूरत नहीं है बस। और उसके बाद ना आप इसी ब्रश की मदद से इसको दो मिनट के लिए बस हमें छोड़ देना है, दो मिनट या दस सेकंड्स के लिए छोड़ दीजिए डालने के बाद में, और पूरे जो जितने भी झाड़ू के बाल हैं ना उनको अच्छे से ब्रश कर दीजिए। इस तरह ब्रश करने से ना इनकी सारी जितनी भी बैक्टीरिया होंगे, कीटाणु होंगे, वो सारे मर जाएंगे हार्पिक की वजह से, क्योंकि हार्पिक में सबको पता है एसिड होता है, तो एसिड की वजह से ना सारे कीटाणु जितने भी होंगे वो सब मर जाएंगे। और इस तरह से आपको पूरी फैला फैला कर अंदर तक से मतलब इसमें ब्रश को मार देना है, जिससे कि हमारी ये झाड़ू बहुत अच्छे से साफ़ हो जाए। अब ये हमारी झाड़ू है ना बहुत बढ़िया तरीके से साफ़ हो गई है और खूब अच्छे से आप फैला कर देख लीजिए इसको, उल्टा उलट पलट कर चारों तरफ से अच्छे से ब्रश मार दीजिए।
अब इस तरह से ना हमें अपनी झाड़ू एक दो महीने में हमेशा साफ़ कर लेनी चाहिए, एक महीने बाद तो पक्का कर लेनी चाहिए। इस तरह ना छोटी सी टिप है, लेकिन इससे आप अपनी झाड़ू को हमेशा साफ़ सुथरा रख सकते हैं, साथ ही साथ अपने घर को भी। और उसके बाद जब हमारी झाड़ू हल्की सी गीली हो गई ना, तो कोई भी अगर बेकार कॉम पड़ा हुआ है आपके घर में तो उससे ना इसको अच्छे से कोम कर दीजिए, क्योंकि जो हमारा ब्रश होता है ना वो बारीक होता है और कंघा जो होता है ना वो मोटा होता है। इससे क्या होगा कि हमारे झाड़ू के अंदर ना एयर पास हो जाएगी और आपको इस झाड़ू को सुखा कर ही रखना है, गीला नहीं रखना है। तो उसको ना सिंपल सी टिप है सुखाने के लिए भी, आप जितनी आपके घर में जो कपड़े सुखाने वाली पिंस होती हैं ना उनको लगा दीजिए थोड़े थोड़े बाल लेकर। इससे क्या होगा कि इसमें थोड़ा एयर पास होती रहेगी और हमारी झाड़ू जो हल्की फुल्की गीली हो गई है वो भी सूख जाएगी, क्योंकि गीली रहने से भी इसमें बैक्टीरिया पैदा होते हैं और हमारी झाड़ू जो है ना वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बाल होते हैं। अगर ये झाड़ू ज़्यादा देर तक गीली रहेगी तो वो ज़्यादा सॉफ्ट होने की वजह से ख़राब होने लगेंगे। तो इस तरह से मैंने इसमें चार पिन लगा दी हैं और इन बालों को अलग अलग कर दिया जिससे कि अच्छे से सूख जाए। तो मेरी छोटी छोटी टिप्स थी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा काम की थी। आई होप आपको मेरी ये टिप्स पसंद आई होंगी। टिप्स अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ मुझे कमेंट कर कर ये भी बताइएगा कि आपको मेरी सबसे ज़्यादा कौन सी टिप पसंद आई है। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.